नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सागर, आप देख रहे हैं TRANSPORT TOUR चैनल को। आज के हम देखेंगे VOLVO BUS TRAINING के बारे में। जी हाँ, इससे पहले हमने VOLVO BUS TRAINING के लिए क्या क्या डॉक्यूमेंट लगते हैं, क्या क्या रिक्वायरमेंट्स है, उसके बारे में एक वीडियो बनाई है। डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो की मैंने लिंक दी है, आप उस पर जाकर वीडियो देख सकते हैं। दोस्तों, आज से हमारी वोल्वो ट्रेनिंग शुरू होने वाली है, तो वोल्वो ट्रेनिंग की सेशन को आप एंजॉय कीजिए और आपको ये वोल्वो ट्रेनिंग क्यों करनी चाहिए अभी वो बताऊंगा। देखिए दोस्तों, VOLVO BUS चलाना कोई आसान बात नहीं है। अगर कोई नॉर्मल बंदा अगर इसे प्रॉपर ट्रेनिंग करके जाए तो भाई साहब वो आराम से वोल्वो सीख सकता है। वोल्वो ट्रेनिंग सेशन में हर किसी का नंबर नहीं लग पाता, क्योंकि वहां पर जो रिक्वायरमेंट्स है उनको पूरा करते करते आपको बहुत टाइम लग जाता है। इसके अलावा अगर आप वहां पर जाते भी है तो आपका वहां पर नंबर लगेगा नहीं लगेगा तो वो भी आपके लिए बहुत बड़ी समस्या है। पर दोस्तों एक बात है, आपको वहां पर जाने से पहले अगर आपने ये ट्रेनिंग सेशन पूरा कर लिया तो आपको वहां पर समझने के लिए बहुत आसानी होगी, क्योंकि वहां पर जो सिखाया जाता है तो उसका ही कुछ पार्ट हम आपको इस ट्रेनिंग सेशन में पूरा करने वाले हैं। चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले जानते हैं ट्रेनिंग प्रोग्राम के बारे में। जी हाँ, ट्रेनिंग प्रोग्राम की बात करें तो VOLVO BUS सीखने के लिए आपको ये ट्रेनिंग करनी पड़ती है। इस ट्रेनिंग को सीखने के लिए आपको पांच से छह दिन लगते हैं, मगर आपको एक्सपीरियंस होना चाहिए, क्योंकि इसे चलाने के लिए आपको कम से कम आपके पास हेवी लाइसेंस के तीन रिन्यूअल होने चाहिए। मतलब आपको एक रिन्यूअल करने के लिए तीन साल लगते हैं। मतलब इसके हिसाब से देखें तो आपको कुल नौ साल का एक्सपीरियंस हेवी का होना चाहिए। अभी हम जानते हैं ये ट्रेनिंग कहां पर होती है, तो बैंगलोर के पास होसकोट नाम से जगह है, वहां पर ये ट्रेनिंग होती है और उसी के साथ साथ वोल्वो गाड़ियां भी वहां पर ही बनती है। ये ट्रेनिंग जो है वो किसको करनी चाहिए? देखिए दोस्तों, drivers, operators, engineering student, diploma student, jobless people जो है, इनको ये ट्रेनिंग करनी चाहिए, क्योंकि इसको आप नॉलेज पर्पज से लीजिए। मतलब आपको अगर जब कभी आप VOLVO BUS देखोगे तो आपको ऐसा नहीं लगे यार कुछ अलग जा रहा है, मतलब आपको लगे यार मैं तो इसके बारे में सब कुछ जानता हूँ, आपको ऐसा लगे, इसलिए हमने ये ट्रेनिंग सेशन शुरू किया है। दोस्तों इस ट्रेनिंग सेशन में वोल्वो कंपनी का कोई ऑफिशियल इन्वॉल्वमेंट नहीं है, ये बात गौर कीजिए, ये हम सिर्फ अपनी तरफ से बना रहे हैं आपके खास नॉलेज के लिए। दोस्तों अभी जानेंगे वोल्वो कंपनी के बारे में। तो वोल्वो कंपनी की शुरुआत उन्नीस सौ सत्ताईस, नाइनटीन ट्वेंटी सेवन में गोथेनबर्ग स्वीडन में हुई थी। जी हाँ, गोथेनबर्ग स्वीडन का एक बहुत बड़ा सिटी है, वहां पर इसकी शुरुआत हुई थी। इनका भारत में जो प्लांट है वो बैंगलोर के पास होसकोट में स्थित है, वहां पर इनकी बसेस, ट्रक्स का प्रोडक्शन किया जाता है। और भारत के साथ साथ Sweden, Brazil, Philippines, Poland, Mexico जैसे देशों में इनकी बसेस का और ट्रक्स का मैन्युफैक्चरिंग होता है। सर्विस नेटवर्क की बात करेंगे, मतलब इनकी डीलरशिप कहां कहां पर है वो जानते हैं। तो इनकी डीलरशिप मुंबई, पुणे, बैंगलोर, कोझिकोड, कोयम्बटूर, कोची, चेन्नई, विजयवाड़ा, हैदराबाद, वाइजैग, भिलाई, कोलकाता, लखनऊ, न्यू दिल्ली, चंडीगढ़, लुधियाना, जयपुर, अहमदाबाद, सूरत, इंदौर, ऐसे बहुत सारे शहरों में इनकी डीलरशिप और सर्विस नेटवर्क इनका अच्छा खासा है। दोस्तों इनके कस्टमर्स की बात करें, भारत में VRL, SRS, Asian Express जैसे बहुत सारी कंपनियां इनके कस्टमर्स है और इसी के अलावा Orange Travels, Purple Travels, Nita Travels जैसे बहुत बड़े बड़े रिनोन ब्रांड्स इनके कस्टमर्स है। वोल्वो क्यों जानी जाती है, वोल्वो इतनी अच्छी क्यों है? तो सबसे पहली बात कंफर्ट और दूसरी बात पावर, क्योंकि कंफर्ट और पावर को बनाकर मिलती है भाई वोल्वो। दोस्तों भारत में जब वोल्वो शुरुआत में आई थी तो वोल्वो को कोई जानता नहीं था, पर कुछ ऑपरेटर्स को वोल्वो ने एज अ ट्रायल के लिए बस दी कि आप उसको रूट पर चला के देखो, आपको जो रिस्पॉन्स मिलेगा हम उसके हिसाब से अपनी कंपनी को आगे बढ़ाएंगे। जब VOLVO GROUP ने उनको गाड़ियां दी तो कस्टमर ने उनको काफी अच्छा रिस्पॉन्स दिया, क्योंकि ना ऐसी बस भारत में कभी बनी थी, क्योंकि भारत में पहले बस बना करती थी तो वो ट्रक चेसिस पर बनती थी, मतलब जिसमें इंजन आगे लगा होता है, चेसिस वगैरह पे आपको बाद में गाड़ी बिल्ड करनी पड़ती है। पर VOLVO BUS क्या थी कि इसमें सबसे अच्छी बात थी कि इसमें चेसिस नहीं थी, ये मोनोकॉक बस थी। और दूसरी बात, इसका इंजन पीछे था, इस कारण दोस्तों जो कंफर्ट लेवल था गाड़ी का वो काफी अच्छा था और काफी पावर और रिस्पॉन्स काफी इस गाड़ी का अच्छा था। इस कारण दोस्तों Volvo GROUP का नाम आज इतना बड़ा बन चुका है। भारत में साल 2008 में वोल्वो ने आयशर ग्रुप के साथ टाइप किया और अपनी मार्केट को और बढ़ दिया। और दोस्तों आज जो आयशर की ट्रक्स और बसेस आप देखते होगे तो वो Volvo GROUP ने डिजाइन की है और उसमें टेक्नोलॉजी जो शेयर है वो भी वोल्वो ही शेयरिंग करता है और काफी अच्छी गाड़ियां बनती है वोल्वो और आयशर की। दोस्तों ये तो सिर्फ इंट्रोडक्शन पार्ट था, अभी हम जानेंगे अगले पार्ट्स के बारे में। तो अगले पार्ट्स में आपको देखने को मिलेगा वोल्वो आई शिफ्ट, वोल्वो के कुछ टेक्निकल पार्ट्स, अगली इंफॉर्मेशन इसके अगले पार्ट में देखेंगे। अगर आपको हमारा ये सेशन अच्छा लग रहा होगा तो आप इस वीडियो को लाइक करें, चैनल में नहीं होगे चैनल को सब्सक्राइब करें और उसी के साथ साथ एक बात ध्यान में रखिए, इसमें हम सिर्फ आपके लिए वीडियो बना रहे हैं तो आपका सपोर्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। आपका बहुमूल्य समझने के लिए धन्यवाद।